हेलो my YouTube family, आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही इफ़ेक्टिव रेमेडी। तो उससे पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कीजिए हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर ये जो रेमेडी है बहुत ही इफ़ेक्टिव है और आप इसे ट्राई भी कर सकते हैं और ये जो घरेलू नुस्खा है आपकी किचन में आपको बहुत ही ईजिली मिल जाएगा। तो यहाँ पर मैंने एलोवेरा जेल लिया है और यह है मूंग की दाल का पैकेट। तो यहाँ पर ये पैक मिलता है, अगर आपको नहीं मिलता हो तो आप जो ग्रीन कलर की मूंग की दाल होती है उसे पिस करके भी इस पेस्ट को बना सकते हैं, इस पैक को बना सकते हैं। तो मुझे यहाँ पर ये जो पैकेट है वो मिल गया है, तो मैं आपको एक पैक बनाना सिखाऊंगी जो आपकी फेस के लिए बहुत बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। आप इसे हफ्ते में दो बार यूज़ करेंगे तो महीने भर में आप बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट पा सकते हैं। तो यहाँ पर आप अपने फेस के अकॉर्डिंग ही लेना है, फेस और गर्दन दोनों पे आपको लगाना है। तो मैं यहाँ पर इसे ले रही हूँ, यह मूंग की दाल का पाउडर है। तो मैं यहाँ पर दो चम्मच मूंग की दाल का जो ये पाउडर है वो लूँगी। मूंग की दाल जो है हमारे फेस को ग्लोइंग बनाता है और पिंपल्स की जो भी प्रॉब्लम होती है उसे भी रिमूव करता है और जो फेस पे महीन लाइन होती है और मतलब आपका जो फेस बहुत ज़्यादा ऑयली है और बहुत ज़्यादा ऑयल का प्रॉब्लम है तो आप इस फेस को यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत ही इफ़ेक्टिव है, इसमें बहुत सारे potassium, magnesium, iron, copper, fibre, vitamin C, मतलब बहुत कुछ है। तो आप इसका यूज़ बेफिक्र होकर कर सकते हैं। घरेलू नुस्खे कभी हानि नहीं पहुंचाते हैं और बहुत ही अच्छा रिजल्ट देते हैं। और उसके बाद मैंने यहाँ पर लिया है एलोवेरा जेल। तो एलोवेरा जेल का तो बेनिफिट आपको पता ही है और यहाँ पर मैं गुलाब जल इसके अंदर ऐड कर रही हूँ और इसे अच्छे से मिक्स करूँगी। एक पेस्ट की तरह, क्रीमी पेस्ट की तरह मैं यहाँ पर बनाऊँगी। तो देखिए थोड़ा सा आपको पानी की ज़रूरत होती है तो आप गुलाब जल ही ऐड कीजिए या फिर एलोवेरा जेल भी आप ऐड कर सकते हैं। तो इस तरीके से हमने तीन बेनिफिट चीज़ें इसके अंदर मिक्स कर ली हैं और अच्छे से मिक्स करना है। बहुत ही इफ़ेक्टिव रेमेडी है, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करना। एलोवेरा जेल में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं जो हमारी स्किन को साफ़ करने के लिए बहुत ही मददगार हैं और जो भी हमारे फेस पे कील मुहासे होते हैं उसे रिमूव करता है और अपने चेहरे को साफ़ और चमकदार बनाता है। इसके अंदर अमीनो एसिड होता है जो हमारी त्वचा को बहुत ही मुलायम करता है। तो आपको एक ब्रश की सहायता से आप इसे अप्लाई कर लीजिए अपने फेस पर। फेस पर अप्लाई करने से पहले आपको अपने फेस को अच्छे से वॉश करना है और तौलिए से साफ़ करने के बाद ही इस पैक को लगाना है। पंद्रह मिनट तक इस पैक को लगाए रखना है, सूख जाने के बाद अच्छे से वॉश करना है। तो इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और आपको एक दिन में ही मतलब थोड़ा बहुत फ़र्क आपको महसूस होने लगेगा। तो वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कर लीजिए, आपका लाइक हमारे लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी है।
कमेंट करके भी हमें ज़रूर बताना कि आपको यह रेमेडी कैसी लगी। अब हम मिलेंगे न्यू वीडियो में।